To my channel. आज हम पढ़ने वाले हैं single Block या फिर Shoe Brake के बारे में। Single Block या Shoe Brake क्या कहलाता है? आज single Block और Shoe Brake is shown in figure. आप डायग्राम में देखोगे single block and shoe brake के बारे में। इसमें it consist of a block और shoe which is pressed against the rim of a revolving brake wheel drum. The block is made of a softener material then the rim of the wheel. इसमें क्या होता है, इसमें जो Block होता है उसमें Block या शू लगाया जाता है जो कि सॉफ्टनर मटेरियल का बनाया जाता है ड्रम के द्वारा। इसमें व्हील के पास में लगाते हैं। जब हम इसमें प्रेस करते हैं, अगर लीवर के ऊपर लोड लगाते हैं, अप्लाई करते हैं, तो सॉफ्टनर मटेरियल का जो ड्रम होता है वो उसमें फ्रिक्शनल करता है व्हील पर, जिसके द्वारा वो रिटार्ड होता है, रुक जाता है, स्टॉप होता है। Single Block लगाया जाता है, इसलिए हम इसको single Block या Shoe Brake कहते हैं। तो this type of a brake is common used railway train and tram cars. इस ब्रेक का इस्तेमाल रेलवे ट्रेन और ट्रेम कार्स में किया जाता है। इसका डायग्राम देखेंगे। डायग्राम बना हुआ, ये बना हुआ है जो ये वाला डायग्राम है, ये clockwise rotation of brake wheel clockwise direction में है। ये जो डायग्राम है ये anti clockwise rotation of brake wheel दिया हुआ है, एंटी क्लॉकवाइज है। तो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज दोनों साइड से दिया हुआ है। सबसे पहले हम क्लॉकवाइज में देखेंगे तो क्लॉकवाइज का डायग्राम ये है। इसमें ये लीवर लगा हुआ है, ये फलक्रम है और ये व्हील है, और यहाँ पर ये लगा हुआ पिवॉट लगा हुआ है या Block लगा हुआ है। इसको Block भी बोलते हैं, पिवॉट भी बोला जाता है। तो इसमें क्या होता है, जो सर्कल, अगर व्हील की बात करें तो व्हील में, इसमें व्हील जो बनाया गया है, व्हील में यहाँ पर एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट रहता है जो टू थीटा के बराबर रहता है। अगर ये व्हील रहता है, व्हील में इस टाइप से यहाँ पर बनाया जाता है एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट सर्कल के अकॉर्डिंग, तो टू थीटा के बराबर रहता है ये एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट। तो ये वाला जो दिया हुआ है, और आर उसका रेडियस है व्हील का, और इस पर नॉर्मल Reaction रहेगा आर एन, जो कि नॉर्मल Reaction कहलाएगी। यहाँ पर जब Tangential Force लग रहा है अप्लाई, अगर ये डायरेक्शन हमारे पास, ये अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन है तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में व्हील जो रोटेट कर रहा है वो इस डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है। इस डायरेक्शन में रोटेट करने के बाद इसमें जो फोर्स लग रहा है Tangential Force, वो इस डायरेक्शन पे लगेगा। Angle of contact two theta है। अब अगर फलक्रम की बात करें तो ये ओ फलक्रम है। व्हील का सेंटर डिस्टेंस से फलक्रम तक की दूरी जो है वो एक्स है, और यहाँ पर लीवर में फोर्स अप्लाई हो रहा है जो कि पी लोड है। इसके लोड के यहाँ से फलक्रम तक की जो लेंथ है वो एल है। तो ये डायग्राम कंप्लीट होता है। इसमें रिजिडली माउंटेड Block लगाया जाता है जो कि व्हील को ये क्या करता है, फ्रिक्शन के द्वारा व्हील को ये स्टॉप करता है या फिर स्लो करता है, रिटार्ड करता है।
यही डायग्राम अगर हम देखें तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में भी डायग्राम बना हुआ है। सब डायग्राम एक जैसा है, बस इसमें क्या होता है जो व्हील का रोटेशन है वो अपोजिट हो जाता है, एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन हो जाता है इस टाइप से। अगर इस टाइप से अगर ये रोटेट करेगा तो इसका Tangential Force भी हमारा अपोजिट हो जाएगा, ये इस टाइप फलक्रम की तरफ जाएगा Tangential Force, और अगर क्लॉकवाइज जाएगा तो इस साइड जाएगा। तो जिस डायरेक्शन में अगर हम व्हील को रोटेट कर रहे हैं उसी डायरेक्शन में Tangential Force हमेशा जाता है। इसके लिए व्हील में देखें तो ये इसमें नॉर्मल Reaction है, ये एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट है और ये रेडियस ऑफ व्हील है आर। और इसमें अगर, अ, ये Tangential Force है, ये ओ फलक्रम है, इसमें फलक्रम से एक व्हील के सेंटर डिस्टेंस जो है वो है लेंथ उसकी एक्स है, और फलक्रम से लेकर के जहाँ लीवर का एंड पॉइंट है, जहाँ पर लोड अप्लाई कर रहा है, पी लोड अप्लाई कर रहा है, वहाँ पे लेंथ एल है, यहाँ पर पी लोड है। ये डायग्राम जो है यह anti clockwise rotation of brake wheel, anti clockwise rotation. अगर ये इस टाइप से रोटेट कर रहा है तो ये रोटेट करने के बाद इसका Tangential Force इस डायरेक्शन पे लगेगा। ये कहलाता है anti clockwise rotation of brake wheel. ये आप देख रहे होगे तो ये पिवॉट से लेवल से बराबर है। इसके भी केस अलग-अलग होते हैं, वो हम नेक्स्ट में पढ़ेंगे। अभी तो हम इसमें सिर्फ single Block या ब्रेक के बारे में पढ़ रहे हैं। इसमें पी जो ली-, लिया जाता है वो लिया जाता है force applied at the end of the lever. Lever के आखिरी हिस्से पर जब लोड को अप्लाई करते हैं, फोर्स को अप्लाई करते हैं, वो पी कहलाता है। आर एन इसमें यूज होता है, वो नॉर्मल फोर्स कहलाता है या नॉर्मल Reaction कहलाता है। Pressing the brake block on the wheel, wheel के ऊपर जब हम प्रेस करते हैं, फोर्स के अप्लाई करते हैं, तो उसके द्वारा जो ब्लॉक में होता है वो नॉर्मल Reaction होता है। आर है radius of the wheel, two theta है angle of contact, two theta लिखा हुआ है, ये two theta equal to angle of contact surface of the block. Mu इसमें है कोफिशिएंट ऑफ Friction, और एफ टी इसमें रहेगा टेंजेंशियल Braking Force रहेगा एफ टी। सबसे पहले इसमें हमको यदि एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट, ये याद रखना, अगर angle of contact 60 degree से कम है तो हमको डायरेक्ट Tangential Force निकाल देना है F T equal to mu into R N से। जो भी क्वेश्चन में हमको कोफिशिएंट ऑफ Friction दिया हुआ है म्यू, उसी को रख करके और नॉर्मल Reaction को रख करके डायरेक्ट Tangential Force निकाल लेना है। इसमें इक्विवेलेंट ऑफ coefficient of Friction नहीं निकालना पड़ेगा क्योंकि ये 60 डिग्री से कम रहेगा। इसमें अगर एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट 60 डिग्री से ज़्यादा दिया जाता है तब हम इक्विवेलेंट कोफिशिएंट ऑफ Friction निकालते हैं, तो वो हम पिवॉट वाले में करते हैं, Pivoted Block में करते हैं। इसमें हमारे पास 60 डिग्री से कम ही दिया जाएगा एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट, तो इसलिए F T equal to mu into R N लगाएँगे फार्मूला। इसके बाद Braking Force निकालना पड़ता है, तो Braking Force का फार्मूला होगा, हो जाएगा इसमें टी बी से नोट करेंगे Braking Force Torque को, तो Braking Torque T B equal to F T into R. F T हमारे पास ये दिया हुआ है म्यू इंटू आर एन, तो यहाँ पुट कर देंगे तो T B equal to mu into R N into R. इसको हम Braking Torque निकाल लेंगे इसके द्वारा। इस टाइप से हम Braking Torque निकालते हैं।
सो हमको इसमें एक ये फार्मूला याद रखना है Tangential Force का, और एक Braking Torque का निकाल याद रखना है। और ये याद कर सकते हो ये वाला, तो यहाँ से Braking Torque निकाल, Tangential Force निकालें तो यहाँ पुट कर सकते हैं, या फिर डायरेक्ट ये भी याद कर सकते हैं Braking Torque के लिए T B equal to mu into R N into R. इस टाइप से हम इसमें कंप्लीट करेंगे Tangential Force और Braking Torque। ये होता है single block brake.